Hey guys, welcome to Acquisito Education आज की वीडियो में हम लोग डिसकस करने वाले हैं कि एक नए rules लाए गए हैं small और medium companies के लिए हम लोग देखेंगे कि किस तरीके से उनके threshold को बढ़ा दिया गया है उनकी borrowing capacity बढ़ा दी गई है और कह सकते हैं यहाँ पे एक कुछ नए rules भी लागू करे गए हैं हम सब कुछ देखने वाले हैं अपनी आज की वीडियो में कि किस तरीके से हमारी सरकार अब large capital companies को छोड़के या फिर कह सकते हैं कि large capital company के साथ साथ small और medium companies को भी आगे बढ़ाना चाहती है क्योंकि यही आप कह सकते हैं इंडिया के अंदर small और medium companies जो हैं वो बहुत जादा आप कह सकते हैं डेवलप हो रही हैं यहाँ पे नए-ने entrepreneur सामने आ रहे हैं अपने खुद के business लोग स्टार्ट करने वाल चालू कर दिया है लोगोंने तो काफी कुछ जब देखने को मिला है तो इंडिया की government ने मान सकते हैं यहाँ पे अपनी जो इंडिया के ministry है उन्होंने भी काफी कोशिस करी है कि यहाँ पे small और medium companies को कुछ benefit दे सकें तो आज की वीडियो में यही सब discuss करने वाले हैं की वीडियो को पूरा देखीगा आपको आज की वीडियो में काफी कुछ समझ में आने वाला है सबसे पहले हमारी जो corporate affairs ministry है उसने बोला है कि वह एक्स्पेंड कर रही है turnover और borrowing threshold उन सभी small और medium size company के लिए जो कि आप कह सकते हैं allow करती है large number of firms और आप कह सकते हैं यहां पर उन्हें कुछ तरीके के benefits भी यहां देखने को मिल रहे हैं हम लोग यहां पर देखने वाले हैं कि किस तरीके से यहां पर turnover और borrowing threshold को बढ़ाया गया है सबसे पहले बता दू मैं आपको हमारी corporate affairs ministry ने यह कहा है कि जहां पर पहले बात कर जाती थी turnover threshold की जो कि 50 करोड हुआ करता था उसे बढ़ा के अब 250 करोड कर दिया गया है मतलब कि smaller medium companies अब 250 करोड के अंदर आएंगी और उनकी borrowing capacity जो है आपके समें borrowing threshold है वो 10 करोड से बढ़ा के 50 करोड कर दिया गया है ओके यह बात आपको दियान रखनी है इसके साथ साथ यहाँ पर एक company rules 2021 लाया गया है जहाँ पर जो भी आप कहते हैं जो complexity देखी जाती थी हमारे regulatory feelings पर small firms के लिए वहाँ पर भी इन्होंने कुछ exemptions दिये गये हैं तो काफी कुछ हमें देखने को मिला है और आपको यहाँ पर बता दूँ कि यहाँ पर कुछ classification भी करा गया है जैसे banks हो गए financial institutions हो गए insurance companies हो गई यह सारी company SMC में नहीं आएंगी मतलब कि यह सारी SMC में नहीं classified किया जाएगा मतलब कि वह SMC में नहीं गिनी जाएंगी तो यह दोनों बहुत ज्यादा आप कह सकते हैं important बाते हैं जो कि आपको याद रखना है पहली बात तो bank, finance institution, insurance companies यह सारी SMC में नहीं आएंगी और दूसरा आप कह सकते हैं यहाँ पर जो भी कोई company holding company यहाँ पे जो भी available आप मान सकते हैं यहाँ पे SMC हैं उनके लिए और किसी भी firm के लिए यह available नहीं है सबसे पहला बताया गया है यहाँ पे completely छूट मिली जाएगी उन companies को जिनका file cash flow statement और साथी साथ वो अपने segmental breakup जो होंगे उनकी जो financial performance है उसको mandatory fill करेंगे उन सभी को यहा आपको और भी benefits हैं इसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पे कुछ companies हैं जिने partial आप कह सकते हैं benefit मिलने वाले हैं उनके ऐसे companies जहां पे उनके employees को obligations मिलते हैं ओके मतला जैसे की pension हो गई कुछ external benefits जो उनके employees को मिलते हैं उन्हें भी partial reporting छूट मिलने वाली है ओके इसके साथ साथ बत benefit वो लोग दे रहे हैं उसके बारे में वो provide करवाएंगी तो उन्हें भी यहाँ पर छूट मिलने वाली है और आगर आपको मैं आगे बताऊं तो उन्हें भी छूट मिलेगी जिनके पास आप कहते हैं dilute earning per share होगा उनकी feelings में यह बात आपको ध्यान रखनी है अब dilute per share क्या होता है इसमें क्या होता है जितने भी आप कह सकते हैं उसके share की पर share की earning होगी जो एक पर share की earning होती है उसे आप कह सकते हैं convert कर दिया जाएगा अलग securities में और फिर उसे share की exercise में use किया जाएगा ओके तो यह बात भी आपको दियान रखनी कि किन किन लोगों को कहा कहा जूट म मिलने वाली है लास्ट में मैं बात करेंगा कि तो किस तरीके से इन firms को मतलब जो smaller medium firms है इने किस तरीके से impact करने वाला है उसके बारे में तो बता दूँ मैं सबसे पहले ही आपको कि expert का यह मानना है कि यह promote करेगा ease of doing business का इंडिया के अंदर यहां पर मैं बता दूँ आपको मतलब accounting standard है वो काफी ज़्यदा complex हो जाता है small और medium firms के लिए या फिर companies के लिए वो बहुत flexible है अगर हम लोग large companies के आरे में बात करते हैं लेकिन अगर हम लोग बात करते हैं यहां पर small और medium firms के लिए तो बहुत ज़्यदा complex हो जाता है और अगर मैं बता हूँ आपको जो तो यह बात भी आपको ध्यान रखनी है I hope दोस्तों इस वीडियो से आपको काफी कुछ समझ में आया होगा अगर आप भी आपको कोई doubts रह जाते हैं तो comment section आप लोग के लिए है कोई भी अगर आपको feedback देना है तो comment section आप लोग के लिए है तो दोस्तों यहीती पूरी आज की वीडियो आई होप की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी मिलते आपनी नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए have a nice day